नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 300 साल के बाद दुर्लभ महासंयोग 14 दिसंबर 2020 को सूर्य ग्रहण लग रहा है और कन्या राशि वालों के ऊपर बरसेगा पैसा। जी हां दोस्तों, कन्या राशि वाले जातक काफी लकी रहने वाले हैं क्योंकि 14 दिसंबर 2020 को सूर्य ग्रहण पड़ रहा है और इस सूर्य ग्रहण में कन्या राशि वाले जातकों के भाग्य में इजाफा रहने वाला है। इनको भाग्य का साथ मिलेगा और इस सूर्य ग्रहण का काफी शुभ फल इनको प्राप्त होने वाला है। दोस्तों बता दें कि यह वर्ष का आखिरी सूर्य ग्रहण रहने वाला है जो कि 14 दिसंबर 2020 को लगेगा। यह पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा, लेकिन इस ग्रहण का प्रभाव, इस ग्रहण का जो सूतक काल होगा वह कौन-कौन से समय पर होगा, सारी चीजें हम बताएंगे। और दोस्तों कन्या राशि वाले जातकों के लिए कितना ज्यादा लाभकारी रहेगा ये भी हम बताएंगे। दोस्तों 14 दिसंबर 2020 को ये मार्ग शीर्ष की अमावस्या तिथि के दिन लग रहा है। इस वर्ष का यह दूसरा और अंतिम सूर्य ग्रहण होगा। पहला, अ, 21 जून को पड़ा था, लेकिन दोस्तों ये जो 14 दिसंबर को पड़ रहा है ये कन्या राशि वाले जातकों के लिए काफी ज्यादा लकी रहने वाला है। भारतीय समयानुसार यह सूर्य ग्रहण 14 दिसंबर 2020 को शाम को सात बजकर तीन मिनट से प्रारंभ होगा और इस ग्रहण की समाप्ति होगी 14 दिसंबर की मध्य रात यानी 15 दिसंबर बारह बजकर तेईस मिनट पे होगी। इस ग्रहण की कुल अवधि लगभग 5 घंटे और 20 मिनट की होगी। दोस्तों यह बहुत ही महत्वपूर्ण जानने वाली बात है कि यह, ए, सूर्य ग्रहण कन्या राशि वाले जातकों के लिए काफी ज्यादा लाभकारी रहने वाला है, क्योंकि कई सौ साल के बाद इस यानी कि दुर्लभ महासंयोग में कन्या राशि वाले जातकों के ऊपर बरसेगा पैसा और धन की कमी इनको नहीं रहने वाली है। धन के नई आय बनेंगे, धन के नए स्रोत बनेंगे और अपने व्यवसायिक क्षेत्र पे जबरदस्त इजाफा देखने को इनको मिलेगा। हालांकि इस समय गर्भवती महिलाएं विशेषकर कन्या राशि वाले जातक इनको सावधानी बरतनी होगी। खान पीन की चीजों में और धारदार वाली वस्तुएं ना छुए, बाहर ना निकलें और ग्रहण ना देखें और, अ, ग्रहण काल बाहर ना निकले और जैसे चाकू सुई बिल्कुल ना इस्तेमाल करें गर्भवती महिलाएं। यह सूर्य ग्रहण 14 दिसंबर को जो लग रहा है यह 300 साल के बाद काफी शुभ संयोग लेकर आया, क्योंकि इस दिन सोमवती अमावस्या भी रहेगी। दोस्तों सोमवती अमावस्या के कारण यह सूर्य ग्रहण और खास हो जाता है और कन्या राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही विशेष लाभकारी बन जाता है। दोस्तों यह वृश्चिक राशि में और ज्येष्ठा नक्षत्र में पड़ेगा, क्योंकि कन्या राशि वाले जातकों के तीसरे भाव में पड़ रहा है, इसलिए इनके पराक्रम में, इनके जोश में वृद्धि देखने को मिलेगी। अब ये किस तरह से कन्या राशि वाले जातकों के लिए प्रभावित करेगा और किस तरह से लाभ की स्थिति बनी रहेगी, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर अपने काम को तीव्र गति देते नजर आएंगे और यहाँ पर सबसे ज्यादा देखिए धन में आपको लाभ, ए, मिलने वाला है। व्यापारियों के लिए ये जो समय रहेगा, ए, कन्या राशि वाले जातकों के लिए यह ग्रहण सूर्य ग्रहण काफी अच्छा रहने वाला है। व्यापार में गति पकड़ेगा और, ए, विदेश से लाभ की प्राप्ति होगी, आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। व्यवसाय, अम, को आप और तेजी से बढ़ा पाएंगे और व्यवसाय में नई प्लानिंग करते नजर आएंगे। कन्या राशि वाले जातकों यह सूर्य ग्रहण आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है, क्योंकि इस समय आपको लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से लाभ की स्थिति बनी रहेगी और अपने धन और अपने बिजनेस व्यापार को बढ़ा पाएंगे। पा-, यहाँ पर पार्टनरशिप में करते हैं तो जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा।
कैरियर में उच्च पद और मान प्रतिष्ठा सब कुछ मिलता नजर आएगा। कैरियर में रुका हुआ प्रमोशन आपको मिलता नजर आएगा। साथ ही साथ कन्या राशि वाले जातकों जो मुश्किल का यानी मुश्किल दौर का सामना कर रहे थे अपने नौकरी काल में, अब वो मुश्किल दौर यानी खत्म होने वाला है। आपके नौकरी में, आपके ऑफिस में बहुत ही अच्छा यानी आपका मान सम्मान बढ़ेगा और लोगों के साथ आपकी बॉन्डिंग होगी। बॉस के साथ अच्छा खासा आपका रिश्ता रहेगा और बॉस के कारण कुछ नए प्रोजेक्ट मिल सकते हैं, नई जिम्मेदारियां आपको मिलती नजर आएगी। बस आपको अपनी वाणी, मीठी वाणी से लोगों को आकर्षित करना है, जिसके कारण कन्या राशि वाले जातकों आपके बहुत ही काम बनते नजर आएंगे। बहुत ही यानी ऐसे काम होंगे जो आपके नियंत्रण में नहीं थे, वो होते नजर आएंगे। स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा अच्छा समय रहने वाला है। स्टूडेंट के लिए प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं, तो यह सूर्य ग्रहण के बाद काफ़ी लकी रहने वाला है। और दाम्पत्य जीवन आपका बहुत सुंदर रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन में मधुर संबंध रहेंगे, जीवन साथी से आपको धन की प्राप्ति होती नजर आएगी। लव पार्टनर जो सिंगल जातक है उनके लिए भी बहुत अच्छी स्थिति कही जा सकती है। उन्हें नए रिश्ते आएंगे और नए रिश्ते आने से उनके मन में अपार खुशियां रहेंगी। कन्या राशि वाले जातकों पारिवारिक जीवन भी आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। आपके घर में उत्सव, कुछ शुभ मांगलिक कार्यक्रम होते नजर आएंगे और घर में कुछ उत्सव कार्यक्रम देखने से घर के लोगों में और बाहरी लोगों का इकट्ठा होना काफी अच्छा साबित होगा। यह 14 दिसंबर 2020 को जो सूर्यग्रहण लगेगा, कन्या राशि वाले जातकों आपके धन को यानी बढ़ाएगा, आपके धन में दुगना डबल मुनाफा देकर जाएगा। आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होने के योग बन रहे हैं और आगे बढ़ने के लिए आपको नई प्लानिंग करते नजर आएंगे। आप अपने इस दौर में आप अपनों जो एक्सपर्ट जो बिजनेसमैन है या बड़े बुजुर्ग हैं उनसे अगर सही सलाह लेते हैं और सही प्लानिंग करते हैं तो देखिए बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अपने कार्य क्षेत्र में दुगुना लाभ देखने को मिलेगा कन्या राशि वाले जातकों के लिए। कन्या राशि वाले जातकों आपके लिए यहाँ पर सारे रुके हुए फंसे हुए धन भी प्राप्त होंगे। जमीन, प्रॉपर्टी, रियल एस्टेट से जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। लोन के लिए अगर आपने आवेदन किया था तो वो लोन आपका मंजूर होता हुआ दिखाई देगा। यानी कि कन्या राशि वाले जातकों के लिए काफी शुभ संयोग बन रहा। चूंकि दोस्तों इस 14 दिसंबर 2020 को सूर्य ग्रहण के दिन पांच ग्रह एक साथ वृश्चिक राशि में रहेंगे, सूर्य, बुध, शुक्र और यहाँ पर चंद्रमा और यहाँ पर केतु भी रहेंगे। और दोस्तों इस पंच ग्रही शुभ योग के कारण कन्या राशि वाले जातकों के लिए और शुभ बन जाता है। और दोस्तों सोमवती अमावस्या भी रहेगी। तो दोस्तों इस दौरान कन्या राशि वाले जातकों के धन में लाभ होगा। आप किसी भी चीज को, किसी भी नई प्लानिंग को अगर आप जमीनी स्तर पर उतारते हैं तो उसमें आपको डबल मुनाफा देखने को मिलेगा। जो जातक जितना पहले कमाता था उससे डबल कमा पाएगा। सोने चांदी के व्यापारी को, व्यापारियों को जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हैं, रियल एस्टेट का काम कर रहे हैं या होम प्रॉपर्टी का काम कर रहे हैं तो कन्या राशि वाले जातकों इस सूर्यग्रहण के बाद आपके किस्मत चमक जाएगी, आपके भाग्य का साथ मिलेगा और आप दुगुना डबल मुनाफा कमाते नजर आएंगे। तो कन्या राशि वाले जातकों ये था, ये था जो आपके लिए सूर्यग्रहण काफी लकी साबित रहने वाला है। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय।